So hello everyone, welcome back to my YouTube channel, myself Arnav. और यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं usict, जो तुम्हारा ipu का एक टॉप कॉलेज है, और Maharaja Agrasen institute of technology, जिसको तुम सेकंड नंबर पर कह सकते हो। इन दोनों में से तुम्हें कौन सा कॉलेज चूज़ करना चाहिए? देखो यार, जो सिंपल फैक्ट्स है ना, जैसे एन आई एफ रैंकिंग हो गई, Placement हो गई, वो सब मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कवर करूँगा क्योंकि वो सबको पता है। जैसे एन आई एफ रैंकिंग में usict ज़्यादा अच्छा है, Placement में तुम्हारा महाराजा अग्रसेन थोड़ी सी एज ले जाता है, हाईएस्ट पैकेज की अगर मैं बात करूँ, एवरेज में usict अच्छा है। बात करूँ कैंपस की तो तुम्हारा usict अच्छा है महाराजा अग्रसेन से। बात करूँ Crowd की तो तुम्हारा महाराजा अग्रसेन उसमें एक एज ले जाएगा। ये तो काफ़ी सारी एकदम जनरल बातें हो गई। अब बात करते हैं थोड़ी डिटेल्ड में कि यार तुम्हारे को ये सारी चीज़ें कैसे इफेक्ट करेगी, तो एक एक चीज़ को करके बात करते हैं। पहले बात करते हैं कैंपस की। तो यार अगर मैं बात करूँ usict का जो कैंपस है उसका, अगर तुम्हें एकदम डिटेल Campus Tour देखना है तो तुम इस वाली वीडियो पे जाकर देख सकते हो, ठीक है। वहाँ तुम्हें एकदम डिटेल Campus Tour दिख जाएगा। अदरवाइज अगर मैं तुम्हें बताऊँ तो यार वहाँ पे तुम्हें ना काफ़ी टाइप ऑफ कोर्सेज मिलेंगे। महाराजा अग्रसेन में भी है, बट वहाँ पे जो टॉप कोर्स है, टॉप कोर्स बाय मीन जहाँ सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी ऑफ स्टूडेंट्स है, वो बीटेक रहने वाला है। बट usict में ये केस नहीं होगा। usict में बीटेक के काफ़ी ही कम बच्चे हैं, 400 अकॉर्डिंग टू, थोड़े बहुत ही ज़्यादा नहीं, 400 कुछ है। वो तुम्हारा एक प्लस पॉइंट भी हो सकता है, एक माइनस पॉइंट भी हो सकता है। प्लस पॉइंट ये होगा, प्लस पॉइंट हो सकता है क्योंकि जब तुम Placement में बैठोगे तो तुम्हें काफ़ी ही कम बच्चों से कंपटीशन लेना पड़ेगा। और माइनस पॉइंट हो सकता है क्योंकि यार Crowd तुम्हें इतना डाइवर्स और अच्छा नहीं मिलेगा। देखो तुम 4 साल इंजीनियरिंग कर रहे हो, सिर्फ पढ़ने के लिए तो नहीं कर रहे ना।
नहीं।
जो तुम्हारा Crowd है उनके साथ तुम कितना मैचअप कर सकते हो, कितनी वाइब कर सकते हो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है I guess, क्योंकि उससे तुम्हारी एक अलग ग्रोथ होएगी, ठीक है। तो यार ये तो तुम्हारी कैंपस की बात थी, ठीक है। अब कैंपस अच्छा तुम्हारा usict का देखने को मिलेगा। तुम्हें usict के पास वेगस मॉल देखने को मिलेगा द्वारका में, महाराजा अग्रसेन के पास तुम्हें यूनिटी मॉल देखने को मिलेगा, बट वो भी काफ़ी दूर है महाराजा अग्रसेन से। महाराजा अग्रसेन से जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है वो भी काफ़ी दूर है, 6-7 किलोमीटर रिठाला। और usict से तुम्हारा द्वारका का, द्वारका मोड़, द्वारका मोड़ तुम्हारा जो स्टेशन है वो पड़ता है, ठीक है।
तो लोकेशन वाइज तो I would say USICT काफ़ी बड़ी है क्योंकि वो द्वारका में है, बट स्टूडेंट वाइज जो स्टूडेंट की क्वालिटी है वो तुम्हारी महाराजा अग्रसेन में तुम्हें बेटर देखने को मिलेगी। दूसरा, इसी पे और थोड़ी बात करते हैं स्टूडेंट की। तो यार देखो, महाराजा अग्रसेन में तुम्हें काफ़ी सारे बच्चे देखने को मिलेंगे कि नौ प्लस ब्रांचेज है, नौ दस ब्रांचेज है, तो उसमें तुम देख सकते हो काफ़ी सारे तुम्हें स्टूडेंट्स देखने को मिल जाएंगे। अब इसका एक प्लस पॉइंट भी हो सकता है, नेगेटिव पॉइंट भी हो सकता है। प्लस पॉइंट ये रहेगा कि तुम मतलब पूरे कैंपस में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ना सारे बीटेक वाले बच्चे देखने को मिलेंगे, तो तुम अपनी नेटवर्किंग अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। बाकी जो तुम्हारे क्लास में बच्चे होंगे उनसे तुम नेटवर्किंग वगैरह कर सकते हो। usict में तुम्हें काफ़ी कम बच्चे देखने को मिलेंगे, जिस चक्कर में गड़बड़ हो सकती है। अब यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ना मैं तुम्हें कहना चाहूँगा कि अगर तुम्हें किसी भी इंडिया के टॉप प्राइवेट कॉलेज में Admission लेना है थ्रू डायरेक्ट मोड, तो तुम Getcollegeadmission.com का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे तुम्हें डिटेल्स दिख रही होगी, वो तुम्हारी हेल्प करा देंगे। बढ़ते अपनी वीडियो में। यार अब आते हैं Placement पे। देखो जर्नल Placement स्टैट्स तो तुम्हें पता ही है, बट इसको थोड़ा और एनालाइज करते हैं। अब जो तुम्हारा usict है वहाँ पे तुम्हारे तीन ब्रांचेज हैं, C S E, I T, E C। तीनों ही ऑलमोस्ट टेक ब्रांचेज है। ई सी को अगर मैं छोड़ भी दूँ, बट वो भी थोड़ा टेक में आ जाती है। काफ़ी लोगों को पता है कि ई सी वाले भी मेनली टेक में ही जाते हैं मेनली, ठीक है। तो तीनों तुम्हारी टेक ब्रांचेज है और तब भी तुम्हारा हाईएस्ट पैकेज वहाँ 45 लाख ही गया था, बट वहाँ का एवरेज अच्छा था। अब वहाँ का एवरेज इसलिए अच्छा था, दो रीज़न बताता हूँ। पहला, तीनों ही टेक ब्रांचेज है। दूसरा, स्टूडेंट इनटेक कम है। स्टूडेंट इनटेक कम है तो कम ही लोग बैठेंगे फॉर Placement और कम ही लोगों को मिलेगी Placement, समझ रहे हो। मतलब बेसिकली 400 कुछ बंदे हैं, अब उसमें से 200-300 को भी मिल जाती है, तो तुम्हारा एवरेज एक अच्छा देखने को मिलेगा। और जो तीनों ब्रांचेस टेक की है तो टेक में एवरेज वैसे ही अच्छा जाता है। बात करूँ महाराजा अग्रसेन की, अगर मैं महाराजा अग्रसेन की सी एस ई की एवरेज की बात करूँ तो वो तुम्हें usict के एवरेज से ज़्यादा देखने को मिलेगी, हाईएस्ट पैकेज भी ज़्यादा देखने को मिलेगा, बट ओवरऑल एवरेज जो है वो कम देखने को मिलेगा महाराजा अग्रसेन का। उसका रीज़न ये है क्योंकि यार तुम्हारे को सिर्फ टेक ब्रांचेस नहीं मिलती, सी एस ई, उसके बाद तुम्हारी अगर मैं सारी टेक ब्रांचेस हटा दूँ तब भी E C, electrical, mechanical, I T की दो ब्रांचेस हैं, तो काफ़ी ही ज़्यादा ब्रांचेस तुम्हें देखने को मिलती है, जिस वजह से एवरेज तुम्हें इतना अच्छा देखने को नहीं मिलता। ये भी एक रीज़न है कि महाराजा अग्रसेन का एवरेज क्यों कम है, ठीक है। यार अब बात करते हैं Conclusion की, कि हमने सारी चीज़ें तो बात कर ली कि यार तुम्हारा usict किन चीज़ों में अच्छा है, mait किन चीज़ों में अच्छा है, तुम्हें किस चीज़ को प्रेफर करना चाहिए, कौन से कॉलेज को प्रेफर करना चाहिए। पहला मैं कहूँगा अगर तुम्हें कैंपस नेसेसिटी है तो गो फॉर usict, वहाँ तुम्हें कैंपस और लोकेशन दोनों अच्छी देखने को मिलेगी।
बट अगर तुम्हारा कैंपस नेसेसिटी नहीं है then you can go for Maharaja Agrasen, क्योंकि वहाँ तुम्हें नेटवर्किंग और Placement थोड़ी सी बेटर देखने को मिलेगी usict से, ठीक है। बाकी यार अपनी लोकेशन के हिसाब से ज़रूर देखना, अगर तुम द्वारका साइड रहते हो ना तो I would prefer कि द्वारका में ही लेना, और तुम थोड़ा रोहिणी या फिर मतलब अगर तुम्हारे घर से महाराजा अग्रसेन ज़्यादा पास पड़ता है तो तुम महाराजा अग्रसेन ही लेना, ठीक है, क्योंकि ट्रैवलिंग में जितना टाइम बचे वो बेस्ट रहता है। बाकी यार तुम महाराजा अग्रसेन में एक चीज़ और कर सकते हो कि अगर तुम्हारी रैंक कम है तो तुम नीचे वाली ब्रांच लेके अपनी फर्स्ट सेम में एक अच्छी सी जी पे ला के उसको नेक्स्ट ईयर अपग्रेड करा सकते हो। तो बेसिकली अगर तुमने महाराजा अग्रसेन में मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल ले ली तो अगले साल वो अपग्रेड होकर तुम्हारी C S C I T तक भी जा सकती है। तो अगर तुम्हारी कम रैंक है, जैसे 2-3 लाख के बीच में तुम्हारी रैंक हो गई, इतनी रैंक है तुम्हारी, तो तुम्हें usict में तो यार वैसे भी Admission नहीं मिलेगा, ठीक है। तो तुम महाराजा अग्रसेन में लेके अपग्रेड करा सकते हो ब्रांचेस। बाकी यार इस चैनल को ना सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पे ipu की प्रेफरेंस ऑर्डर लिस्ट हो गई, ipu की counselling से जो अपडेट आएंगे और काफ़ी सारे कॉलेजेस मैं इस चैनल पे कवर करने वाला हूँ, ठीक है। ये सारे तुम जो कॉलेज देख रहे हो मैंने वोट कराए थे, सबसे पहले तुम्हारा इसी का रिव्यू आएंगे। अब अब इन चारों कॉलेज के रिव्यू बैक टू बैक आएंगे इस चैनल पे, so make sure you subscribe to the channel. तो मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।